आपने ये तो सुना ही होगा कि माइटो कॉंड्रिया हमारे सेल के अंदर पावर हाउस की तरह होता है यही हमारे सेल के अंदर एनर्जी बनाता है जिसका इस्तिमाल करके हम कोई भी काम कर पाते हैं पर क्या आपको ये पता है कि माईटोकॉंड्रिया हमारे सरीर के अंदर उर्जा का निर्मार करता कैसे है। चलिए सबसे पहले आज हम यही जानते हैं। देखिए सबसे पहले आपको ये बता दें कि किसी भी सेल में इस mitochondria की संख्या कितनी ज्यादा होगी ये इस बात पर निर्भर करता है कि उस सेल को उसके metabolism के लिए कितनी ज्यादा energy की आवशक्ता है ये mitochondria सेल के अंदर कुछ सैकड़ों से लेकर हजारों की संख्या में भी हो सकते हैं जैसे muscle सेल के अंदर इसकी संख्या बहुत ज्यादा होती है क्योंकि muscle सेल को बहुत ज्यादा काम करना पड़ता है energy के आवशक्ता होती है muscle सेल को देखिए mitochondria दो layer से मिलकर बना हुआ होता है एक outer membrane और एक inner membrane दोनों ही phospholipid की layer से मिलकर बने हुए होते हैं दोनों membrane की बीच में inter-membranous space होता है जिसमें cytosol की तरफ fluid भरा रहता है और ये inner membrane mitochondria के अंदर कई सारे fold को बनाता है जिससे इस membrane का surface area बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और इसकी वज़े से mitochondria का अंदरूनी भा पारे काम के enzymes circular DNA और ribozome भरे रहते हैं देखिए circular DNA होने की वज़े से mitochondria cell में बहुत ही आसानी से divide होकर नया mitochondria बना लेते हैं उसे cell division की आवशकता नहीं होती है राइबोजोम की वज़त से इसके अंदर ये अपने काम के protein को synthesis भी कर सकते हैं पर सबसे बड़ा question तो अब आता है कि cell के अंदर mitochondria energy का निर्मार करता कैसे है और याद रखिएगा cell के अंदर mitochondria द्वारा energy का बनाना एक बहुत ही अलग प्रोसेस है उसे cellular respiration के नाम से जानते हैं जो की चार चरणों में होता है जिसमें oxygen की आवशकता होती है glucose molecule से energy बनाने के लिए चलिए ये बात जानते हैं बहुत ही short में देखिए जब हम भोजन खा लेते हैं और भोजन म 6 carbon atom से मिलकर बना हुआ होता है और glycolysis process के बाद यही glucose अब 33 carbon के दो molecule pyruvate में बदल जाता है और इस process में एक बहुत ही important electron को carry करने वाले molecule NADH का भी production होता है यह NADH बहुत ही important है यह electron को carry करते हैं आगे आगे देखते जाए होता क्या है देखिए यही pyruvate molecule अब mitochondria के अंदर प oxidation का process इस process में pyruvate acetyl coae में बदल जाता है दो carbon वाले अडू में और इसमें नेट 4 NADH और 1 FADH2 जो की एक प्रकार का electron carrier होता है उसका निर्मार होता है इसमें कुल 1 ATP energy का निर्मार होता है इस process में carbon dioxide का निर्मार भी होता है और जो दोनों stage है ना इसमें oxygen की आविशक्ता नही होती है यह anaerobic process होते हैं इसके बाद cellular respiration का तीसरा stage चालू होता है citric acid cycle या Krebs cycle इसमें बहुत सारे enzyme acetyl coae के साथ reaction करके end product के रूप में oxaloacetate acid का निर्मार करते हैं और इसमें कुल 6 NADH molecule 2 FADH2 molecule 4 carbon dioxide की molecule और 2 ATP का निर्मार होता है इस process में भी oxygen के आवशक्ता तो नहीं पढ़ करता है इसलिए इसे aerobic process कहा जाता है देखिए इन सब process के बाद अब energy production का यानि ATP production का main stage आता है जिसे electron transportation chain कहते हैं और इसमें मूलता भाग लेता है यह NADH और FADH2 जैसे electron carrier molecule जो की अभी पिछले के 3 processes में बहुत सारे बन गए हैं यह electron carrier molecule बहुती complex process के साथ शरीर में फार्म हो और इस cellular respiration में यह electron को carry करके इस आखरी stage पर लेकर आते हैं यह बहुत ही important role play करते हैं cellular respiration में होता क्या है हमारे mitochondria के inner membrane पर कुछ protein के complexes होते हैं जो कि इन्ही NADH और FADH2 molecule से electron को लेते हैं यह process बहुत ही लंबा है और इस ही electron की वज़े से hydrogen ion यानि proton को बाहर की और pump करते हैं mitochondria क इनर membrane से outer membrane की तरफ और इस process में अब oxygen की आवशक्ता भी होती है इसमें oxygen hydrogen के साथ क्रिया करके water का निर्मार भी करता है जो आप यह बड़ा सा protein complex देख रहे हैं mitochondria के inner membrane पर इसे ATP सिंथेस कहते हैं इसमें क्या होता है कि जब यही बाहर हुए pump proton इसी ATP सिंथेस से होते हुए अं निर्मार होता है और कुछ इस तरीके से हमारा mitochondria energy का निर्मार करता है उम्मीद करता हूँ कि आप यह बात समझ गए होंगे कम से कम एक overview तो मिली गया होगा आपको कि यह mitochondria काम कैसे करता है